आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now Hello Students Question में कह रहा है है कि If the wavelength of the wave is large तो अगर आपने Lambda बढ़ा दिया Then the degree of of diffraction observed is दो को Lambda बढ़ाने से होगा क्या दो को diffraction की condition क्या होती है कि diffraction condition यह होती है कि Lambda must be comparable to obstacle size तो obstacle size का मतलब क्या होता है कि जहां से आपको diffraction होना है obstacle size तो जहां से जिस obstacle से यहां से diffraction होना है इसमें diffraction होना है तो इसका जो size है A मान लिए इसका size A है तो it must be comparable to Lambda अब देखो कि Lambda बहुत छोटा हुआ comparable to Lambda अगर Lambda बहुत छोटा हुआ तो इसका मतलब चाहाए कि उसको बहुत छोटा obstacle चाहिए होगा diffraction करने के लिए तो diffraction कम होगा and if Lambda is increased तो अगर आपने Lambda को बढ़ा दिया तो वह उसके आसपास जैसे daily life में क्या होता है कि आपके पास जो आसपास चीजे होती है वह centimeter या meter के आसपास होती है ठीक है या आसपके घर में जो holes होते हैं वह centimeter या millimeter के range में होते हैं तो अगर आप Lambda बढ़ा करके इस range पर पहुचा देंगे उससे क्या होगी degree of diffraction बढ़ता है तो normally क्या होता है कि अगर आप wavelength बढ़ाते हैं किसी wave का जो diffraction object होता है वह increase कर जाता है उसका रीजन ये है कि Lambda जो हो है वह comparable होने ची ऑफ्स्टेकल साइज के तो अगर डेली लाइब का जो ऑफ्स्टेकल साइज अगर उसके बराबर आगे Lambda तो जायसी बात है वह बढ़ेगा ठीक है degree of diffraction बढ़ना चाहिए Thank you Classics से 12 से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करे doubtnet आप या WhatsApp कीचे अपने doubts 8444 चार्स उपर